हमने साफ शब्दों में कह दिया कि आस्था के साथ कोई खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। आस्था के आगे बड़े बड़े नियम ध्वस्त हो जाते हैं और देश के आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने असंभव को संभव किया। छह सौ साल के राम मंदिर का निर्माण का कार्य चल रहा है और इस देश में कोई सरिया कानून लागू नहीं होगा। इस देश में आस्था के मानने वाले लोग और आस्था पे विश्वास करने वाले लोग देश को आगे बढ़ाना, देश को विकास की ओर और दौड़ाना। और हम कह सकते हैं कि ये इतनी बड़ी पूजा जहां रोजाना लाखों लोग आते हैं, कोई परमानेंट स्ट्रक्चर नहीं है, कोई दस दिन में पंडाल नहीं खड़ा होता है, महीनों पहले मेहनत लगती है, एक एक रुपया चंदा लोग इकट्ठा करते हैं और उसके बाद माँ की आराधना करते हैं। माँ पृथ्वी पे आती है, माँ पृथ्वी पे ऐसे नहीं आती है, उनकी आराधना करनी पड़ती है, उनसे निवेदन करना पड़ता है। और साल में दो बार माँ इस पृथ्वी पे आती है और माँ के आगमन पर हम खुशियां मनाते हैं, माँ के आगमन पर हम सब उनको खुश करते हैं। और खुश करने का तरीका कि पंडाल सजाते हैं, भव्य रूप से लाइटिंग करते हैं, माँ की आस्था में जुटे लोग उनके दर्शन करने आते हैं। अगर कोई अधिकारी ये बोले कि नहीं हम आस्था से ऊपर है, तो मैंने आज सार्वजनिक रूप से कहा है कि आप यहाँ से अपना स्थानांतरण करा लो, आप नहीं कराओगे तो हमको बोल दो, आपका हम ट्रांसफर करा देंगे। और पूजा एक इंच भी इधर से उधर नहीं होगी। पूजा जैसे ही भव्य होती है, पूजा वैसे ही भव्य होगी। पूजा जैसे ही माँ की हम आराधना करते हैं, माँ का आह्वान करते हैं, हम वैसे ही माँ का आह्वान करेंगे, माँ की आराधना करेंगे। और इस पे भी आप नहीं मानेंगे तो कल मेरा कल से भी पार्लियामेंट है, आज हम आए हैं, बारह तारीख हमने डी आर एम को कहा था, डी आर एम ने कहा कि नहीं सर कोई आपत्ति नहीं है, पूजा होगी, लेकिन हमारे मुंह पे कुछ बोलोगे, नोटिस सर्व करोगे, दो मुंह ही बात मत करो, जो बोलना है स्पष्ट बोलो। और स्पष्ट बोलना है, बारह हमने कहा था कि अभी कुछ मत करो, तेरह को हम आएंगे, तेरह को हम बैठ के सारा मामला निराकरण कर देंगे। मेरे बोलने के बाद भी नोटिस सर्व होना क्या मेरी अवमानना नहीं है क्या?
एक सांसद आपको बोल रहा है कि हम तेरह तारीख को बैठ के सारा माल मामला सॉल्व कर देंगे, आप हमारे मुंह बोल रहे हो कि नहीं नहीं सब ठीक हो जाएगा सर, कोई आपत्ति नहीं, पूजा होनी चाहिए, उसके पीछे सर्व कर रहे हो। तो मैं चुनौती देता हूं कि बारह तारीख के बाद अगर आपने छेड़ा, तेरह तारीख से बिस्तर मेरा यहीं लगेगा।
सत्तर सालों से पिछले यहाँ पर पूजा होती आ रही है लगातार। ranchi रेलवे स्टेशन जो है, तो जिस प्रकार से दो हज़ार अठारह में भी यहाँ पर शिफ्ट कर दिया गया।
आगे सात सौ साल तक होगी। मैंने कहा ना भैया, सत्तर साल से होती है ना, आगामी सत्तर साल या सात सौ साल तक यहीं पूजा होगी।
जी जी।
बस।